दोस्तों रोज ये पोधा कारी किरम में आज जीजी बस जुजूबा बेर का पेड़ के बादे में देखेंगे ये आप देख रहे हैं ये बेर का है बेर का पेड़े ये बेर सब जहां लहावा देख लीजेए ये पूरा बेर का पेड़े ये बेर का पेड़े एक नेचरल गिफ्ट है ये इसमें बहुत ज्यादा फाइदा रहता है ये बेर ज्यादा खाने से बूख अच्छा से लगता है डाइजेशन अच्छा इंप्रूव हो जाता है सर्दी कासी ठीक होता है इसमें कैल्सियम विटेमिन सी ज्यादा है इसमें इसमें हडि मजबूत होता है इसके ज्यादा खाने से लिवर मजबूत होता है proportion इसमें वुटेमोपलय कोलबीन का मातरा बढ़ता है इसके ज्यादा यह को अधिमें इसके खाने से प्लेकिलेट्स का आड़ल बढ़े जाता है हिससे ही सेवन करने से बहुत ज्यादा रहता है हूं स है यह holi के यह बेर में भी आपका कट्धा मीटा देशी पैसि रमिलता कि अज़ल हाईब्रेट बेर ज्याला का लीख़े उस made ज़ादा रहता है इसका बेर का अगा पर्षा इसका बारह प्रैंग आदल श्रॉस्थ तुरा बहुत बेर लेका उसके साथ यह दो लाल मिर्च घडी लाल मिर्च डालके उसके साथ दोड़ा सब गूब डालके Pानी डालके वबलने से बुल के पीने से डाइजेशन अच्छा होता है बूक अच्छा से लगता है इसका लवा गैस का दिक्कत आता है वो गैस प्रॉब्लम ठीक होता है दोस्तों पान्चे ये बेर ले लिजे एक ट्टा मिटावाला जैसी बेर अच्छा रहता है उसी बेर को लेकर उसके साथ तोड़ा सा सुंती क शूरन थोड़ा सा काली मिठ पानी डालके उबालके उसका साथ तोड़ा सा हणी मिला की पीने से लंग्ज़पे जमावा कफ अब बहार निकल जाता है, पित का मात्रा बराबर होता है इसक़लवा constipation ठीक होता है ,टाइलेड जाने में दिक्कत नही आता है इसक़लवा शरीर का tiredness चला जाता हैред हो तो पिने से tiredness चला जाता है दोस्तो यह जीजी बस जुझूबा मिल्क कहते हैं जुझूबे फुरूट का नाम से भी इसके कहते है बेर यह बेर का पत्ती भी इसमें मीडिकल प्रापिट बहुँ जादा रहता है इसके यह पत्ती तोड़ा बहुत एक चमच का पत्यातों कि पैष्ट लेके उसका साथ इसका ये पेड के छाल ये बहार कि इसका तोड़ा बस एक तुकडा लेकर ऊढ़ा पैणे से बिमारी कोई भी बिमारी आने सिर्वाने में काम्याब हि एक ल्वाशने कर दुक्ता सा ए in गषिवार इसका अलवा इसी पानी से आप सरीर में चोट लगता है वो चोट को दोने से जल्दी ठीक हो जाता है इसका अलवा पाइल्स पिस्टुला फिशेर इसका एक्स्टेनल बाहर का तरफ से इसका यह वाली पानी से दोने से वह जल्दी ठीक हो जाता है, यह पत्ती यह चाल दोनों का पानियों का उबालके उसका साथ तोड़ा सा दही मिलाके रेगलर खाने से पिश्टूला ठीक हो जाता है दोस्तों यह देशी कठा मीटा वाली बेर आप सीशन में एक दो मैने के लिए मिलता है उस समय इसका आपका खाने से ब्लड प्यूरिफाई होता है ब्लड जादा बनता है इसका अलबा सरीर में कई-कई जहां यास के कारण दर्द देता है उसके लिए भी यह इसका खाड़ा बनांके पीने से तरह बेर फच्छा खाने से वह ज़्यादा रहता है कि इसके लए इसमें क्या हिमोकलोَबिन बढ़ता है रजाए है इसके लवा डेंगू वाइरलीवरर उस समय में सरीर में ब्लेटलेटड्स का खौ़ल दो .. जाता है उस समय यह प्लेट लेट खाउंट्स बढ़ाने के लिए यह जाला फाइदा रहता है इसका लवा यह लिवर मजबूत होता है हड्डियों मजबूत होता है इसका लवा सरीर में जमावा कफ सब बहार निकल जाता है बूख अच्छा से लगता है डाइजेशन पावर बढ़ जाता है असरी डिक नहीं होता है दोस्तों यह बेर कपतियों कपीस के उसका साथ नारियल के थेल में डालके दीमी आग में बाइल करके उसी थेल को सर्बे लखाके आदा एगंडे में नहाने से डेंडर्फ चला जाता है यह जिसमें बाल सपेद हो जाता है वो ठीक हो जाता है इसका बाल अच्छा गणे आता है आप ये इसी पत्तियों का नारियल के तेल में डालके बाइल करके उसी तेल को आप सरीर में कई भी छोट लगता है उसी जगा पे लाहाने से जल्दी टीक हो जाता है है कि ये बेर कपत्तियों का तोड़ा बहुत लेके उसका साथ तोड़ासा फ्याज का डालके दोनों का पीषिके कई पुराना छोट लगता है बहूँ ज़ल्दी ठीक नहीं हो रहा होगा उसी में लहाने से कई भी छोट लगता है उसी जहाँ पर उसका लैप लहाने से बहुत जल्दी ठीक हो जाता दोस्तों ये बेर आप पूरा साल नहीं मिलता है साल में एक ही सीसिन में आता है पर ये पूरा साल अपन समालके रखने के लिए ये आप बेर को एक डैसो गराम का बेर ले लिजे वो बेर को अंदर का बीज निकालके उसका साथ चार खड़ी लाल मिर्च डाल दीजिए, उसका साथ चार एक चमज का गूड डाल दीजिए, तोड़ा बहुत हिंग डाल दीजिए, उसका साथ तोड़ा सा नमक डालके, उसका बिना पानी डाले, अच्चा सा पीस लीजिए इसमें, मिक्सी में डालके पीस के, उसका एक चोट सुखा इ ciudiska बिल्कूल सुख जाता है फिर उसको टबा में डाल पर्लीजिए अपका पूरा साल में कभी कर नहीं होता है कि आप अब डैल कर अचिभी जरूर पड़ताइस टाइम आप इसका खा सकते हैं कभी बूग नहीं लग रहा है और पेड़ खराब लग रहा है डाइजेशन नहीं हो रहा है ज़्यादा खान खाली है अ ज़्यादा भाण है एक वह बड़ा जैसे बनाके राका चबशे documented रहा है उसी का आप निकाल खा लीजिए बहुत ज्यूदा अ sounds in ये कभी खराब नहीं होता है, साल दो साल भी खराब नहीं होता है, दूसरा सीसन में भी इसका काम में आ जाता है, इसका स्वाद कटा मीटा रहता है, इसमें विटेमिन ये, विटेमिन सी, कैल्सियम बहुत ज्यादा मात्रा में रहता है, ये हड्डियों को मजबूत रहता है, सरीर में जमा हुआ सब टाक्सिन सब बाहर निकल जाता है सरदी काची नहीं होता है इसमें बहुत ज्यादा फाइदा रहता है इसलिए इसका आप ऐसे बना के आप समाल के रख लीजिए तो पूरा साल यूज़ कर लीजिए इसके साथ तोड़ा सा इमली डालना हो ना आपके जरूरत के साथ से तोड़ा सा इमली डाल के भी अपना सकते है वो कटा मीटा अच्छा रहता है